आज हम बनाने वाले हैं ट्रडिशनल इंडियन स्वेट डिस जो की है खाजा तो चलिए देखतें इसे कैसे बनाना है और देख लितें इंग्रीटिन्स यह बनाने के लिए मैने लिया है two cup मैदा यह दो कप मैदा है measuring cup के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ तो दो कप मैदा है दो कप मैदे के लिए हम डालेंगे two tablespoon oil यह मोयन के लिए oil है आप oil की जगे है बटर का भी यूज कर सकते हैं और साथी साथ इस आटे को गूतने के लिए हमें लगेगा पानी, तो पानी हम जरूरत के हिसाब से डालेंगे। और साथी साथ हमें लगेगा रिफाइन डॉइल इन खाजों को फ्राई करने के लिए। तो चलिए सबसे पहले इसकी डो रेडी करते हैं। तो अब एक बड़े मिक्सिंग बाउल में हमने लिया ही ये मैदा और इसमें अब हम डालेंगे टू टेबल स्पून रिफाइन डॉइल और इसे हमें इसमें अच्छे तरीके से मिक्स करना है हाथों की साहता से। और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालके हम अपने आटे को गूतेंगे। तो इसके लिए हम जो आटा गूतेंगे वो सेमी सॉफ्ट होना चाहिए। ना तो बहुत ज्यादा सॉफ्ट होना चाहिए ना तो बहुत ज्यादा टाइट होना चाहिए। सेमी सॉफ्ट हो पानी डालके हम अपने डो को रेडी कर लेंगे, तो ये लिजे हमारी जो डो है जो हमार आटा है वो गुद करके तयार है, इस आटे को अब हम ढख करके कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे कि आटा काफी अच्छे तरीके से सेट हो जाएगा, और उसके बाद ही हम खाजे को बनाना शुरू करेंगे, तो इसे ढख करके हम 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे, अब इस आटे की हम लोईयां काटेंगे, तो यहाँ पर मैं चार लोईयां बना रही हूँ, क्योंकि हम खाजे के लिए 4 लेयर ये 4 परत बनाने वाले हैं, आप 4 क को हमें रोल कर लेना है, तो इसे अब हम रोल कर लेंगे, और लेमन साइज ही हमें चाहिए, ये बॉल बहुत बड़ी नहीं चाहिए, ट्रैक फ्री बॉल हमें बनानी है, तो यह देखिए, यहाँ पर मैंने चार लोईयां रेडी कर लिया, और आब इने रोल करना शुरू कर लेंगे, तो बस अब इसे हम बेलेंगे, इसे हमें पतला बेलना है, तो यह देखिए, मैंने चार लेयर्स बना करके रख लिया है, और अब इन लेयर में, तो सबसे पहले हम एक को लेंगे, तो सबसे पहले हम एक क्लियर लेंगे, और इसमें थोड़ा सा ओईल लगाएंगे, ओईल ब्रस की सायता से, या तो फिर आप हाथों की सायता से भी इसमें ओईल लगा सकते हैं, ओईल की जगे आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं, तो इसमें अच्छे तरीके से हमें ओई से हमें यह स्प्रिंकल करना है इसमें और अब हम इसमें अपनी दूसरी लेयर रख देंगे अब हम इसमें अपनी दूसरी लेयर भी रख देंगे तो यह देखिए इसमें मैंने दूसरी लेयर रख दी हो और इसके उपर भी हम आइल लगाएंगे तो इसी तरीके से हमें सारी layers में यही process करनी है ठोड़ा सो सूखा outer dust करेंगे और फिर अगली layer हम इसमें रख देंगे तो बिलकुल बराबरी से इसे हमें रखना है इसमें और इसमें भी हम oil लगाएंगे और outer dust करेंगे और 4 लेए रख देंगे अब जो टॉप लेयर है अब जो हमारी टॉप लेयर है उसमें भी हमें ओईल लगाना है और इसमें भी हम सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसमें भी हम सूखा आटा डस्ट करेंगे अब इसे हमें फोल्ड करना है तो देखे इस तरीके से इसे हम फोल्ड करेंगे और इसमें हम थोड़ा थोड़ा ओईल लगाते जाएंगे आप चाहें तो सूखा आटा भी डुस्ट कर दे थोड़ा ओईल लगाएंगे थोड़ा सा आटा डुस्ट करेंगे इससे क्या होगा कि हमारी जो लेयर है जो परत है वो अच्छे तरीके से खुलेगी तो ये देखे इस तरह से अब हमारा एक रोल त्यार हो गया है तो अब इस रोल के हम छोटे छोटे पीसेस कट करेंगे तो एक नाइफ की हेल्प से हम इसके छोटे पीसेस कट कर लेंगे तो ये देखे हमारे सारे पीसेस कट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं इसकी लेयर इसमें बहुत सारी लेयर आने वाली है अब इसे फिर से हम थोड़े से सूखे आटे में कोट करेंगे और उसके बाद हलके हाथोसे से हमें थोड़ा सा प्रेस करते हुए रोल करना है इस साइच का बहुत ज़्यादा प्रेसर नहीं डालना है ने तो हमारी जो लेयर से वो सारी चिपक जाएंगी इसी तरीके से हम अपने सारे खाजों को रेडी कर लेंगे तो बस अब बारी है इन खाजों को फ्राई करने की तो अब हम इन खाजों के लिए चासनी बनाएंगे तो इसके लिए हमें कड़ाई में डालेंगे एक कप सक्कर और इसमें हम डालेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी तो इसमें अब हम आधा कप पानी डालेंगे और अब इस चासनी को हम गैस पर उबलने के लिए रख देंगे और एक तार की चासनी हमें बनानी है तो बस अब इस चासनी को गैस पर हम पकने के लिए रख देंगे और एक तार की चासनी हमें बनानी है तो अब बारी है इन खाजों को फ्राई करने की तो कड़ाई में मैंने तेल को गरम होने रख दिया है और उस तेल में अब हम अपने खाजों को डालेंगे तो तेल हमारा गरम हो गया है और मेडियम फ्लेम पे ही हमें खाजों को फ्राई करना है बहुत ज़्यादा हाय प्लें नहीं होनी चाहिए तो कड़ाई में हम 4-5 खाजे डालेंगे और बिल्कुल लो तो मीडियम फ्लेम में हमें खाजों को फ्राई करना है देख सकते हैं कि इसकी लेश फ्राई जो है खुल रही है और यह जो फोक होता है याथो आख को न आईप बिले सकते हैं और उसकी शफाज़र से इन खाजों को हमें यू खूलना है जिससे क्या होगी कि इसकी जो लेश हैं वह खुल के बाहर आएगी तो इस तरीके से इन खादू को हम खोलते जाएंगे जिससे इसकी जो लेयर है वो अच्छे तरीके से निकल कर आएंगी टो आप देख सकते हैं कि हमारे जो खाजे हैं उनकी लेयर कितनी सुन्दर खुली हुई है तो लेयर और जाता चाहिए तो आप जब भी लेयर बनाएं तो आप रोटी पूरी बनाते हैं उसकी क्वंट्टी बढ़ा सकते हैं आप पांच कर सकते हैं या पर मैंने चार ही रोटियों से बनाया ऐसे तो अब इस खिले-खिले परत वाली खाजे को हमें टीशू पेपर में निकाल लेंगे तो ये लीजे हमारे सारे खाजे फ्राई हो चुके हैं और अब बारी इने चासनी में डालने की तो अब इन खाजों को हम चासनी में डालेंगे और चासनी हमारी बहुत गरम नहीं होनी चाहिए थंडी होनी चाहिए रोम टेंपरेचर पर आ जानी चाहिए ये तो ये देखिए हमारे सारे खाजे चासनी में कोट हो चुके हैं और इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और बागी के खाजों को भी इसी तरीके से हम चासनी में कोट कर लेंगे तो ये लीजे हमारे सारे खाजे बन करके तयार हैं आप सबी से ज़रूर ट्राइ करिएगा थैंक्स वर वाचिंग